मीरा भेंदर में एनिमल के लिए कारे कर रहे समाज सेवक मोसेश चिनपपा बुद्धवार को मुंबई इस्तित मीरा रोड़ पुर्व में बेवली पार्क के डॉग और केट के लिए फ्री हैल्ड चेकप का कैम आयोजन मोसेश चिनपपा द्वारा किया गया मोसेश चिनपपा ने मीडिया से बाचीत में कहा कि एनिमल की सहता करनी चाहिए क्योंकि वो बेजुबान है वो बोल नहीं सकते अगर सड़क पर भी कोई जानवर को चोट में देखे तो उनकी मदद करें करें सिर्पा दॉब है कि स्योंकि करें स्यक्राओं परी में जानवर कि जानवर को शुम्दे अगरा सत्री में आहीं पर शुम्दे करें सोंकित हैं सबवारा का अगरा करतक है नमस्ते, मैं दॉक्टर मरगज, आज हमारे पेट क्लिनिक का आज फर्स अनिवरसरी है और हम लोग इधर बेवरली पारक में स्टार्ट करके एक बरस पूरा हुआ है लेकिन मैं मुझे चिनपा सर को लास्ट ट्वेंटी यह से जानता हूं और मुझे मालूम है कि उन्होंने स्ट्रेट डॉग और कैट्स के लिए बहुत हमेशा हो हिल्फूद रहे हमारे इदर बहुत सरा टाइमों स्ट्रेट डॉग और कैट्स को बेचते है और उसका खर्चा भी उठाते है तो कभी भी मतलब दीन रात कभी भी उनके पास इंक्वा करता हूं तो ऐसे महिनों में कितने डॉग सोट डॉग गैट्स उनके दर्ब से आते हैं जो स्ट्रेट डॉग जनको रोड पे मतलब कोई हिल्प नहीं कर सकता है उसकी चार्जेस कों करता है उसकी चार्जेस फुली इटिस बेर बाई चिनपसर मुझेश चिनपसर कि आप काफी सालों से यह जो रोड़ पे कुटे हुटे हैं से बिल्जेस को कहीं भी रहते हो आप दूर रहते हो तो लोगों को भेज को उसका टिंप्टमेंट पर आते हो या अपने घर भी लेके चले आते हो यह जो भावना एक जागती है समास से बढ़ को आप अप कृश होता है मेरा ने हम सभी के दिल में उनके लिए भावना आती है और मैं कहूंगा कि काफी लोगों को लगता है कि मुश्किल है यह मुश्किल बिल्कुल नहीं है आप जब पुना जा रहे हो पन्वेल जा रहे हो रास्ते में अगर कोई डॉगी का एक्सिदून्ट है उसकी ल लोग है जो शायद मेरी जैसा फेस्बूक पे या सोशल मेडिया एक्टिव में मैं एक्टिव इसकी लिए कि ताकि लोग मुझे अपरोच कर सके अब मैं तो छोटा यगदान दे रहा हूँ पूरा सराना जाता है डॉक्टर मर्गाज को क्योंकि सबसे पहला बाता थी कर दोगी और के अब दोगी और कैट्स को इलाज कर सके क्या इनका जो बिल जाता है मैं कभी डीटेल में नहीं चेक करता हूं पर इनो नहीं जो अब है मैं सो दो सो डॉग बेचता हूं एक अप्रोक्समेट पचास साथ तो एक दो हफते में आई जाते करे क्योंको लोग खा पर इस शहर में दो तीन डॉक्टर और तो कहूंगा उपराल से दुआ कि और दस डॉक्टर जैसे होने चेह ताकि यह इलाज हो सके और सब आनिमल लवस को मैं कहूंगा कि किसी भी डॉग एड को देख कर यह मत सोचों कि इसका बोत बड़ा हेड़े के नहीं है कुदरती आज अगर कितने बीमारी अनिमल अपने ठीक हो जाते हैं उनको सर्दी खासी मलियरत हमको पता भी नहीं चलता है पर जब ब्लीड हो रहे हैं मैगोट्स हो जाते हैं या कुछ एक्सिदेंट्स होता है तो इस वरी इंपॉर्णन को हम उनको फॉर्स्ट दे और उनकी जान बोलने पाऊंगा बट थैंक्स तो अभी जी उनके ममी टारी भी आज हमारे साथ है तो यह जो लोग है या ऐसे और दस पंदा फैमिली मेरा बेंदर में हो जाए तो इस शेहर में जो इस्चुज हो जाएगी और अगर यह वीडियो नगरपाली का के लोग देख रहे हैं तो यह सब फिगर्स आते हैं तो हम डॉक्स का वैक्सीन क्यों ने कर सकते करके इनके जो रइबी से सुसाइटी में काफी लोग है जो कंप्लेंड करते हैं कि डॉक्स हमारे पीछे आते हैं और वो भुके हैं उनको खाना नहीं मिला उनको बुखा रहे हैं आज मुझे तीन दिन बुखार रहे हैं मैं दवाई नहीं लोगा मुझे कोई भी बात करें मैं चिडशिट करूंगा वही सबाह आपके डॉक्स का है और मैं आप सब लोग को कहना चाहूंगा कि जो डॉक्स के मेडिसेन से वो इनसान जैसी है परसेटमॉल लिवर 52 क्रोसीन यही सब दवा जय मानस्टर।